naresh selwal को जितनी बड़ी जीत दिलाओगी उतनी बड़ी जिम्मेदारी दिलाएंगे दीपेंद्र हुड्डा। उकलाना हलके के अपार आशीर्वाद के लिए हमेशा आभारी रहूंगा naresh selwal. कांग्रेस प्रत्याशी naresh selwal के समर्थन में गांव पाबड़ा में विजय रैली का आयोजन किया गया, जिसमें बतौर मुख्य अतिथि सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने शिरकत की। रैली में सांसद दीपेंद्र हुड्डा व naresh selwal को पगड़ी पहनाकर सम्मानित किया गया। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने रैली को संबोधित करते हुए कहा कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है और उकलाना हलके की जनता कांग्रेस प्रत्याशी naresh selwal को जितने बड़े मार्जिन से जिताएगी, कांग्रेस naresh selwal को उतनी बड़ी जिम्मेदारी देगी। आप सिर्फ जीत के मार्जिन को बढ़ाओ, आगे की चिंता मत करो। 8 अक्टूबर के बाद उकलाना हलके में विकास का मीटर खींच देंगे। उन्होंने कहा कि naresh selwal मेरा भाई है और भाजपा जो बोलती है कि कांग्रेस के विधायकों को तोड़ देंगे तो naresh selwal जैसे विधायक कांग्रेस के बनेंगे, जिसे खुद मोदी तो क्या रूस से पुतिन को भी ले आए, वो भी कांग्रेस के विधायकों को नहीं तोड़ पाएंगे। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि आप ज्यादा से ज्यादा वोट देकर के यहाँ से naresh selwal को विधायक बनाओ और उसके बाद फिर प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी। कांग्रेस की सरकार बनने पर किसानों को एमएसपी की गारंटी देंगे, 25 लाख रुपए तक का गरीबों का निःशुल्क इलाज करवाया जाएगा, महिलाओं को 2000 रुपए प्रति महीना मिलेगा तथा 500 रुपए में गैस सिलेंडर मिलेगा व गरीबों को 100 गज के प्लॉट दिए जाएंगे। उकलाना हलके के अपार आशीर्वाद के लिए हमेशा आभारी रहूंगा naresh selwal. कांग्रेस प्रत्याशी naresh selwal ने विजय रैली को संबोधित करते हुए कहा कि हरियाणा प्रदेश में पूर्ण बहुमत के साथ कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, जिसमें उकलाना हलके की जनता की बहुत बड़ी भागीदारी रहने वाली है। उकलाना हलके की जनता ने हमेशा मुझे अपना समर्थन और आशीर्वाद दिया है और इस चुनाव को खुद उकलाना हलके की जनता लड़ रही है। आज इस रैली में पहुंची हजारों की संख्या में जनता ने दिखा दिया कि वो भाजपा को सत्ता से बेदखल करके उकलाना हलके से congress party को प्रचंड जीत दिलाने जा रही है। उन्होंने जनता से आह्वान किया कि 5 अक्टूबर को जब आप मतदान करने जाएं तो भाजपा सरकार में किसानों पर बरसाई लाठियों को, महिलाओं पर किए गए अत्याचार को, दलित गरीब के छीने गए अधिकारों को, कर्मचारियों और सरपंचों पर बरसाई लाठियों को, पोर्टल के माध्यम से जनता को दी गई परेशानी को भूल मत जाना और वोट की चोट से इस बीजेपी से बदला लेना है। कांग्रेस को अपना एक एक कीमती वोट देकर विजयी बनाना है। विजयी रैली में 12 बजे महिलाएं पहुंचना शुरू हो गई थी। महिलाएं जब रैली में पहुंची तो वो नाचती गाती आईं और उनमें इतना जुनून और जोश दिखाई दे रहा था कि रैली संपन्न होने तक वो खुशी से झूमती रहीं और दीपेंद्र हुड्डा को विश्वास दिलाया कि इस बार उकलाना हलके से congress party भारी मतों से विजयी होगी। रैली में युवाओं में बड़ा जोश देखने को मिला। रैली में पहुंची अपार भीड़ के चलते पंडाल छोटा पड़ चुका था। जब खड़े होने के लिए भी जगह नहीं मिली थी तो काफी युवा पंडाल में लगाए गए पाइपों पर चढ़ गए और अपने नेताओं की बात को सुनने लगे। naresh selwal के समर्थन में आयोजित विजय रैली में उकलाना हलके से भारी संख्या में लोग पहुंचे थे और आलम ये हो गया था कि मुख्य अतिथि दीपेंद्र हुड्डा के आने से पहले ही पंडाल खचाखच भर चुका था और लोगों को खड़े होने के लिए भी जगह नहीं मिल पा रही थी।
जिस कारण जितनी भीड़ पंडाल के अंदर थी उससे ज्यादा भीड़ पंडाल के बाहर खड़ी दिखाई दे रही थी। चारों ओर वाहनों का भारी जाम लग चुका था। naresh selwal ने आज पावड़ा में आयोजित विजय रैली में हजारों की संख्या में भीड़ जुटाकर विरोधियों के होश उड़ा दिए हैं। रैली में महिलाओं की ये बहुत बड़ी भूमिका रही। बुजुर्गों और युवाओं में भी रैली में एक बड़ा जोश देखने को मिला था और सभी झूमते हुए दिखाई दे रहे थे। दीपेंद्र हुड्डा जब मंच से संबोधन कर रहे थे तो पंडाल से एक ही आवाज आ रही थी कि हम 80,000 से ज्यादा लीड देकर naresh selwal को चंडीगढ़ भेजेंगे, आप उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी देना।